दिल्ली वाली ज्यादा टली जिहां सही सुना आपने दिल्ली वाली ज्यादा टली लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर दिल्ली वाली और टली से हमारा क्या मतलब है तो दोस्तों हम दिल्ली के महिलाओं के बारे में यहां बात कर रहे हैं जो अब पुर्षों से कहीं आगे निकल गई है पीने के मामले में और ऐसा हम नहीं कह रहे हैं ये चोकाने वाला खुलासा हुआ है एक सर्वे में कैट दिल्ली सर्वे के अलाना नैशनल इंस्टिटूट अफ अलकोहल अब्यूस अन अलकोहलिजम की माने तो महिलाओं ने 62.5 फीजदी शराब पर अधिक खर्च करना शुरू कर दिया है जबकि 22.3 फीजदी ने खर्च कम किया वही 15.2 फीजदी ने शराब के खर्च में किसी भी नियमित व्रिधी की सूचना नहीं दी है चलिएब आपको बताते हैं विस्तार से की आखिर ये पूरा मामला है क्या इसी साल यानी 2022 में शराब का सेवन करने वाली महिलाओं पर हुए C.A.D.D. डिली सर्वेक्शन में ये खुलासा हुआ है इसमें 5000 महिलाओं को शामिल किया गया था और जो सामने आया है उनमें पाया गया कि महिलाओं में शराब के उप्योग में तेजी से बढ़ोतरी हुई है अगर साफ साफ शब्दों में कहें तो महिलाओं पहले से ज्यादा शराब पीने लगी है सर्वे में शामिल 77 फीज़ी से ज्यादा महिलाओं ने ये माना है कि दुकानों पर एक के साथ एक फ्री जैसी छूट ने शराब की खरीदारी को और अधिक आकरशक बना दिया है सर्वे में एक और चोकाने वाली बात सामने आई है सर्वे में बताया गया है कि कोरोना महामारी के दौरान महिलाओं ने सामने से ज्यादा शराब पी है इसमें पाया गया कि महिलाएं अपनी चिन्ताओं से निज़ाद पाने के लिए भी शराब का अधिक सेवन कर रही थी जो पुर्शो द्वारा अनुभव की जा रही चिंताओं के चलते शराब की खपत के अनुपात से अधिक था CADD द्वारा की गई सर्वेक्षन में COVID-19 महामारी के आगामी लॉकडाउन और पोस्ट लॉकडाउन में शराब की उबलबधा और खपत में बढ़ोतरी खर्च के पैटरन शराब पीने की आद्दो समेत अन्यमान को को आधार बनाया गया था और उसी के बाद ये चौकाने वाले खुलासे हुए है इतना ही नहीं दोस्तो इस सर्वे में ये भी बताया गया है कि सिर्फ तीन दिन में ही दिल्ली वाले सौ करोड से ज्यादा की शराब गटक गए है ये हम बात कर रहे हैं दिवाली के तीन दिन पहले की जी हाँ दिवाली के तीन दिन पहले शराब की इतनी जबर्दस्त विक्री हुई है कि सभी रिकॉर्ड शराब की विक्री ने तोड़ दिये आप देख रहे हैं N27 News पकड़ हर खाबर पर